दोस्तों, आप तमाम लोग जानते हैं कि देश भर में Citizenship Amendment Act को लागू कर दिया गया है। 2019 में यह कानून पास हुआ, उसके बाद 2024 में रमज़ान के पहले ही दिन इसे नोटिफाई किया गया और ये बात कही गई कि अब हम पड़ोसी तीन मुल्क अफगानिस्तान, पाकिस्तान और बांग्लादेश के छह धर्म के लोगों को, जिनमें मुसलमान को छोड़ करके पारसी, हिंदू, जैन, बौद्ध, सिख, ईसाई, इन छह लोगों को जो है, इन छह धर्म के जो लोग हैं उन्हें हम यहाँ नागरिकता देंगे। 2014 31 अगस्त से पहले जो लोग भी यहाँ आ चुके हैं उन्हें नागरिकता दी जा, दी जाएगी। इस कानून को लेकर के लगातार देश में विरोध शुरू हुआ और पहले भी विरोध हो चुका है। इस कानून के खिलाफ लगभग Supreme Court के अंदर 200 से ज़्यादा याचिकाएं दर्ज की गई है कि इस कानून पर Stay लगाया जाए, क्योंकि ये एक असंवैधानिक कानून है। असंवैधानिक होने के सबसे, असंवैधानिक बताने के सबसे बड़ा रीज़न तो ये है कि ये कानून धर्म के आधार पर बनाया गया है। भारत एक संवैधानिक मुल्क है, यहाँ पर तमाम धर्म, तमाम धर्म को एक मान्यता दी गई है, तमाम धर्म के लोगों को एक राइट्स दी गई है, इक्वल राइट्स दिए गए हैं, उसका उल्लंघन ये कानून करता है। इस बिना पर इस कानून का विरोध किया जा रहा है और कई सारे केसेस Supreme Court में लॉन्च किए गए थे कि इस पर Stay लगाई जाए। अब Supreme Court ने इस पूरे मामले पर संज्ञान लेते हुए अभी-अभी एक बड़ी खबर दी है। Supreme Court में आज इस बात को लेकर के जो है चर्चाएं होनी थी कि क्या इस कानून पर Stay लगेगी या नहीं लगेगी, क्योंकि 200 से ज़्यादा केसेस को जो है जोड़ करके, क्योंकि पिछले दिनों असदुद्दीन ओवैसी ने भी इस पूरे मामले पर केस किया था और इन्होंने अपील की थी। क्या कुछ खबर सामने आ रही है वो आपको बता दें। सबसे पहले तो ये कि आप Hindustani Media को ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। Supreme Court issues notice to Centre on the pleas seeking stay on the Citizenship Amendment Act 2019 and Citizenship Amendment Rules 2024, यानी कि जो एक्ट था 2019 का, अब वो रूल बन चुका, उसके आधार पर Supreme Court ने इशू किया है नोटिस सेंटर को, यानी कि Modi सरकार को, प्लीज सीकिंग Stay. जो लोग ये मांग कर रहे हैं कि इस कानून पर Stay लगाई जानी चाहिए, आखिर इस पर Supreme Court ने सेंटर से कहा है ask to file, file its response by 8 April and post the matter for hearing on 9 April. 8 अप्रैल तक Supreme Court ने सेंटर से यानी कि Modi सरकार से कहा है कि आप हमें एफिडेविट दीजिए, आप हमें अपनी वजह बताइए। एफिडेविट का मतलब ये कि आप अपना रिस्पॉन्स दीजिए, अपनी वजह बताइए कि आखिर आपका इस पर क्या ख्याल है, क्यों नहीं Supreme Court के द्वारा इस कानून पर Stay लगा दी जाए, इस पर आपका क्या कहना है। तो केंद्र सरकार से ये डिमांड की गई है। अब आगे जो स्टेटमेंट सामने आया है वो भी देखिए, इस पूरे मामले पर क्या कहा गया है। इस पूरे मामले पर आगे जो बातें कही गई है वो ये कि petitioners urge Supreme Court to stay the Citizenship Amendment Rules 2024, however the court did not pass any such order. लेकिन Supreme Court ने मांग तो ये की गई थी कि इस पर Stay लगाई जाए, Supreme Court ने इस ये कानून पर Stay लगाने से अभी मना किया है। उन्होंने किसी भी तरह का Stay इस कानून पर नहीं लगाया है। हाँ, लेकिन उन्होंने केंद्र सरकार से ये बात पूछी है, ये सवाल पूछा है कि क्यों नहीं Stay लगा दिया जाना चाहिए।
Centre seeks time to respond to application seeking stay of Citizenship Amendment Rules. Centre ने समय मांगा है, केंद्र सरकार ने भी समय मांगा है कि आप हमें समय दीजिए, हम आपको रीजन देंगे, हम आपको वजह देंगे कि CAA कानून क्यों लागू किया जाना चाहिए। अब इस पूरे प्रकरण पर आगे क्या कुछ बातें सामने आएगी ये तो अप्रैल में पता चलेगा, क्योंकि अब ये मामला अप्रैल में पहुंच चुका है। Citizenship Amendment Act को की बात करें तो ये एक असंवैधानिक कानून है। इसके पीछे की वजह यह है कि ये रिलीजन बेस्ड कानून बनाया गया है जो कि बिल्कुल सही नहीं है। दूसरी बात, अगर इसे एनआरसी और एनपीआर के साथ देखा जाए तो ये मुसलमानों के लिए एक बेहद घातक कानून है, क्योंकि इस कानून के तहत एनआरसी और एनपीआर के जरिए मुसलमानों की नागरिकता खतरे में आएगी और भी कई सारे धर्म के लोगों की आएगी, लेकिन उन लोगों को CAA के तहत जो है वो भारत में रख लिया जाएगा, भारत की नागरिकता दे, दे दी जाएगी। लेकिन उन मुसलमानों का क्या जिनकी नागरिकता कागज ना दिखाने की वजह से चली जाएगी, तो क्या वो डिटेंशन सेंटर में बंद कर दिए जाएंगे, बंधक बना दिए जाएंगे या फिर देश से निकाल दिए जाएंगे? इस सवाल का जवाब केंद्र सरकार को देना चाहिए और इसके बारे में खुल करके राय देनी चाहिए, बतानी चाहिए कि हम किसी भी तरह से एक भी मुसलमान को इस कानून के तहत एनआरसी एनपीआर होने के बाद भी देश से ना ही तो निकालेंगे, ना ही उन्हें बंधक बनाएंगे, ना ही उन्हें डिटेंशन सेंटर में डालेंगे। इसको लेकर के खुल करके केंद्र सरकार को अपनी बात रखनी चाहिए। CAA को एनआरसी और एनपीआर से अलग करके देखना बिल्कुल भी सही नहीं है और यही वजह है कि इस कानून का न सिर्फ देश में बल्कि अमेरिका के द्वारा भी विरोध किया जा रहा है। आप तमाम लोग अपनी राय कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। तब तक के लिए दीजिए इजाजत, फिर मिलेंगे किसी नई वीडियो के साथ, किसी नई पेशकश के साथ।